आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बात करेंगे जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व पूर्व सांसद पप्पू यादव के बारे में, जो पहले लालू यादव के करीबी हुआ करते थे। फिर 2015 में लालू यादव से मतभेद हो गया। पप्पू यादव भी लालू यादव की तरह कभी भाजपा से समझौता नहीं किया। यही कारण है कि पप्पू यादव मुकेश सहनी, जीतन राम मांझी, उपेंद्र कुशवाहा जैसे लालची नेताओं से काफी अलग हैं। आपने देखा होगा कि जब भी बिहार में बाढ़ आता है तब पप्पू यादव लोगों की सेवा के लिए उपलब्ध रहते हैं। वह हमेशा गरीबों, मजदूरों को आर्थिक मदद करते हैं। वैसे आपको बता दें कि पप्पू यादव कई बार सांसद विधायक रह चुके हैं, परंतु अभी वह किसी भी सदन के सदस्य नहीं है। पप्पू यादव आखिरी बार 2014 में लोकसभा का चुनाव राजद के टिकट से जीते थे। 2015 में पप्पू यादव के लालू यादव से मतभेद हो जाने के कारण पप्पू ने अपनी खुद की पार्टी बनाई, जिसका नाम जन अधिकार पार्टी रखा। वैसे उनकी पार्टी किसी भी चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करने में नाकामयाब रही, फिर भी वह लगातार संघर्ष करते रहे। अगर पप्पू यादव चाहते तो वह भाजपा से गठबंधन कर लेते और मुकेश सहनी, जीतन राम मांझी की तरह कुछ सीटें जीत लेते। साथ ही वह आज सांसद भी रहते, लेकिन पप्पू यादव ने संघर्ष का रास्ता चुना और भाजपा से समझौता नहीं किया। वैसे खबर है कि इस बार 2024 का लोकसभा चुनाव पप्पू यादव महागठबंधन की तरफ से लड़ सकते हैं। वैसे इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।